Welcome to study 24 Udaipur. आज की क्लास में हम इकोनॉमिक्स के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, उनको सोल्व करेंगे। सबसे पहला जो आज का हमारा क्वेश्चन है, विश्व बैंक समूह में कौन सा संगठन सम्मिलित नहीं है? वर्ल्ड बैंक ग्रुप की अगर हम बात करें तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफसी, उसके बाद में अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ आईडीए और विश्व बैंक आईबीआरडी, ये तीनों सम्मिलित हैं। जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष हैं आईएमएफ, वो विश्व बैंक समूह में सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट हमारा है सेकंड, रिकार्डो के तुलनात्मक लागत सिद्धांत में निम्नलिखित में से किसको सुधार माना जाता है? ठीक है, इसको पूरा कर लीजिएगा। जो सेकंड क्वेश्चन हमारा है कि रिकार्डो के तुलनात्मक लागत सिद्धांत में किसको सुधार माना जाता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा अंतरराष्ट्रीय व्यापार का जो आधुनिक सिद्धांत है हेक्शर ओलिन सिद्धांत, वो रिकार्डो के तुलनात्मक लागत सिद्धांत की कमियों को दूर करने का प्रयास करता है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो गया, ऑप्शन सी। और हेक्शर ओलिन सिद्धांत जो है वो साधनों की उपलब्धता के आधार पर अंतरराष्ट्रीय व्यापार की व्याख्या करता है। नेक्स्ट हमारा है तीसरा, निम्न में से कौन सा एक स्वतंत्र व्यापार से सुमेलित है? देखिए, जब हम फ्री ट्रेड की बात करें तो स्वतंत्र व्यापार के संदर्भ में निम्न की अगर हम बात करें तो इसमें से फ्री ट्रेड कब होगा, जब विभिन्न देशों के बीच में जो व्यापार हो रहा है उन पर किसी प्रकार का कोई प्रशुल्क टेरिफ अगर नहीं होता है, तो प्रशुल्क का जो अभाव है वो एक तरह से किसको बताता है, फ्री ट्रेड, स्वतंत्र व्यापार को दर्शाता है। नेक्स्ट हमारा है, यदि प्रस्ताव वक्र ऑफर कर्व जो है उसका ढाल स्थिरांक हो, ठीक है, एक स्थिर हो मतलब हमारा जो ऑफर कर्व है वो इस तरीके से होता है, कर्व के रूप में होता है, लेकिन ऐसा नहीं हो के अगर इसका ढाल क्या है एक स्थिरांक के इस तरीके से है, तो ऐसी स्थिति में व्यापार की शर्तों का जो निर्धारण है वो किस प्रकार से होगा। तो देखिए, व्यापार की शर्तों का जो निर्धारण उसके लिए क्या जरूरी है, प्रस्ताव वक्र इस तरीके से होना चाहिए, ठीक है, इनका ढाल होना चाहिए। लेकिन अगर एक सीधी रेखा के रूप में है तो व्यापार की शर्तों का निर्धारण करना अनिर्धारणीय हम कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है फिफ्थ, निम्न में से कौन सा एक हेक्शर ओलिन व्यापार सिद्धांत के अनुसार अंतरराष्ट्रीय व्यापार का कारण है? तो देखिए, अंतरराष्ट्रीय व्यापार का जो आधुनिक सिद्धांत है हेक्शर ओलिन का क्या मानना था कि विभिन्न देशों के बीच में साधनों की उपलब्ध उपलब्धता होती है उसमें अंतर पाया जाता है, और साधनों की उपलब्धता में अंतर के कारण वस्तुओं की जो कीमतें हैं उसमें अंतर आता है, और इसी कारण से अंतरराष्ट्रीय व्यापार होता है। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन ए, साधनों की उपलब्धता में अंतर।
नेक्स्ट हमारा है किसी देश का व्यापार शेष, ठीक है, बैलेंस ऑफ ट्रेड की अगर हम बात करें तो बैलेंस ऑफ ट्रेड में हम वस्तुओं का जो एक्सपोर्ट है, निर्यात है और वस्तुओं का जो आयात है उसको हम लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए, निर्यात माइनस आयात। नेक्स्ट हमारा है सेवंथ, निम्नलिखित में से सही उत्तर लिखिए। हमको कुछ कथन दे रखे हैं, इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है। फर्स्ट हमको दे रखा है कि आईएमएफ एक देश के भुगतान संतुलन के अल्पकालीन असंतुलन को ठीक करने के लिए ऋण देता है। तो देखिए ये जो कथन है वो बिल्कुल सही है। जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष है, किसी देश का अगर भुगतान संतुलन, बैलेंस ऑफ पेमेंट अगर इक्विलिब्रियम में नहीं है, असंतुलन की स्थिति में है, तो उसको ठीक करने के लिए ऋण देने का जो कार्य है वो किसके द्वारा किया जाता है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? Option A. बी में क्या लिखा हुआ है कि दीर्घकालीन असंतुलन को ठीक करने के लिए ऋण देता नहीं, अल्पकालीन असंतुलन को ठीक करने के लिए ऋण देता है। और फिर सी ऑप्शन में लिखा है हमको कि अल्पकालीन और दीर्घकालीन दोनों के लिए, तो केवल अल्पकालीन जो असंतुलन है उसी को ठीक करने के लिए ऋण देता है। नेक्स्ट हमारा है एट्थ, निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षण का तरीका नहीं है? प्रोटेक्शन की अगर हम बात करें, कोई भी देश विदेशों से जिन वस्तुओं का आयात कर रहा है उनसे जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं, जो घरेलू उद्योग हैं, उनको संरक्षण देने की अगर हम बात करें तो उसके लिए वो प्रशुल्क नीति का सहारा ले सकता है, एक्सचेंज कंट्रोल, विनिमय नियंत्रण का सहारा ले सकता है, या फिर जो कोटा प्रणाली है, अभ्यंश नीति है, इसका सहारा ले सकता है। लेकिन उत्पादन शुल्क में जो वृद्धि है वो संरक्षण का तरीका नहीं माना जा सकता है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट है, शिकागो स्कूल के अर्थशास्त्रियों को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? शिकागो स्कूल की अगर हम बात करें तो जैसे कि मुख्य रूप से उसमें फ्रीडमैन अगर आ जाए तो ये जो अर्थशास्त्री हैं इनको जो मॉनेटरिस्ट, ठीक है, जो मौद्रिकवादी अर्थशास्त्री हैं वो कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट है टेंथ, मुद्रा के निम्न कार्यों में से कौन सा एक वर्तमान व भविष्य को जोड़ने में सहायक होता है? देखिए जो मुद्रा है उसको लोग क्या करते हैं, अपने पास में बचा के रखते हैं। वर्तमान आय का एक निश्चित हिस्सा वो अपने पास में बचा के रखते हैं, और किस लिए रखते हैं? ताकि भविष्य में आकस्मिक उनका कोई कार्य हो उसके लिए वो प्रयोग कर सके। तो इसके लिए हम जो कह सकते हैं कि हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? मूल्य का संचय। लोग मुद्रा को अपने पास में स्टोर करके रखते हैं ताकि भविष्य में उसका प्रयोग किया जा सके। तो जो स्टोर करेंगे मुद्रा को वो वर्तमान आय से करेंगे, इसलिए हम कह सकते हैं कि वर्तमान व भविष्य को जोड़ने में जो सहायक है वो कौन सा कार्य है, मूल्य का संचय, स्टोर ऑफ वैल्यू। नेक्स्ट हमारा है इलेवेंथ, सापेक्ष कर देय क्षमता एक वास्तविक है, वास्तविकता है, जबकि निरपेक्ष कर देय क्षमता एक मिथक है। देखिए सापेक्ष कर देय क्षमता जो रिलेटिव टैक्स कैपेसिटी है, ठीक है, उसको एक रिलेटिव वास्तविकता माना गया है, जबकि जो एब्सोल्यूट टैक्स कैपेसिटी है, टैक्सेशन कैपेसिटी, निरपेक्ष कर देय क्षमता जिसको हम कहते हैं, वो एक तरह से झूठ है, मिथक है। तो ये जो कथन है वो प्रोफेसर डाल्टन के द्वारा दिया गया था। तो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है ट्वेल्थ, स्फीतिक अंतराल को ठीक करने के लिए कौन से राजकोषीय उपाय अपनाने चाहिए। देखिए स्फीतिक अंतराल का मतलब क्या हो गया कि जब अर्थव्यवस्था में मुद्रा स्फीति की स्थिति है, ठीक है, वस्तुओं सेवाओं की जो कीमतें हैं वो एक तरह से तेजी से बढ़ रही हैं, तो ये स्फीतिक अंतराल को दर्शाता है, या जब समग्र मांग ज्यादा होती है तो इसको नियंत्रण करने के लिए कौन-कौन से राजकोषीय उपाय, तो राजकोषीय उपाय के अंतर्गत सरकार की जो कर नीति है और व्यय नीति है, ऋण है, नए जो नोट छापे जाते हैं उनसे संबंधित नीति को हम सम्मिलित करते हैं। तो यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है सार्वजनिक व्यय में कटौती करनी चाहिए, तो बिल्कुल सही है। करों में वृद्धि करनी चाहिए, ये भी सही है। और सार्वजनिक ऋणों में वृद्धि करके अर्थव्यवस्था में जो अतिरिक्त मुद्रा है उसको कम करके नियंत्रण कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे सारे ऑप्शन सही है, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, यदि मांग की आय लोच अधिक हो, ठीक है, मांग की आय लोच अधिक है तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? तो मांग की आय लोच अधिक होती है तो ऐसी स्थिति में करों की जो दर है उसको क्या करना चाहिए, नए कर नहीं लगाना चाहिए, या फिर करों की जो दर है उसको बढ़ा देना चाहिए, या फिर करों की जो दर है उसको घटा देना चाहिए। तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, कि मांग की जो आय लोच है, ठीक है, वो अगर अधिक है तो करों की दरों को घटाने से क्या होगा, जो टोटल रेवेन्यू है, जो कलेक्शन है टैक्स का, वो बढ़ जाएगा। ठीक है, इसको एक चेक चेक कर लीजिएगा एक बार। नेक्स्ट हमारा है फोर्टीन, व्यय कर लगाने का सबसे पहले सुझाव किस अर्थशास्त्री ने दिया था? ठीक है, देखिए व्यय कर की अगर हम बात करें तो व्यय कर के बारे में सबसे पहले जो सुझाव सुझाव है वो किसने दिया था, काल्डोर ने। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा है फिफ्टींथ, सार्वजनिक क्षेत्र के कमजोर बैंकों के पुनर्जीवन एवं उनकी पुनर्संरचना हेतु निम्न में से किस समिति का गठन हुआ है? तो यहाँ पे देखिए हमारे पास में चार ऑप्शन दे रखे हैं।
तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन ए, वर्मा समिति। देखिए भारत में उदारीकरण, आर्थिक सुधार जो प्रारंभ हुए थे 1991 के बाद में, तो उसके बाद में जो सार्वजनिक क्षेत्र के कुछ बैंक एक तरह से कमजोर थे, ठीक है, उनके पुनर्जीवन के लिए जो समिति उनका गठन किया गया था। और उसके बाद में जो प्राइवेट बैंक है वो भी आ गए थे। और 1999 के आसपास जैसे ये जो समिति है उसका गठन किया गया था, वर्मा समिति। ये एम एस वर्मा जो भारतीय रिजर्व बैंक के उसके पहले सलाहकार भी रह चुके हैं और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है उसके चेयरमैन रह चुके हैं, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया था। नेक्स्ट हमारा है सिक्सटीन्थ, यदि सरकार का बजट 31 मार्च तक पारित न हो सके तो सरकारी व्यय किस आधार पर किया जाता है? देखिए जो वित्तीय वर्ष होता है वो होता है 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक के लिए, और नया जो बजट है वो 1 अप्रैल से पहले, 31 मार्च से पहले पहले जारी हो जाता है। लेकिन अगर जारी नहीं हो पाता है तो 1 अप्रैल से जो नया वित्तीय वर्ष है उसमें सरकार को अपने खर्चों को पूरा करने के लिए संसद के सम्मुख एक बजट जो है वो रखा जाता है, जिसको एक तरह से लेखा अनुदान कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर हमारा।